Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahadiya. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कच्चे आम की खट्टी मीठी जेली वाली कैंडी। Jelly candy बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं तीन बड़ी साइज़ के कच्चे आम। इनको मैंने धो लिया है। ये वज़न में 500 ग्राम है। सबसे पहले अभी मैंने छील लेंगे। ये देखिए मैंने कच्चे आम को छील लिया है। अब हम इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हम बोल में से मेज़रमेंट के लिए ट्रांसफ़र कर रहे हैं कि आ, कितना बोल हमारी kachchi keri होती है, क्योंकि उसी के हिसाब से हमें गुड़ भी लेना होगा। यहाँ पर मैंने गुड़ को भी छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लिया है। अब हम सबसे पहले इस kachchi keri के पीसेस को मिक्सी जार में डालकर बहुत अच्छे से बारीक सा पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए मैंने कच्चे आम को मिक्सी में पीस लिया है। इसका बहुत अच्छा सा पेस्ट रेडी कर लिया है। जितना हमारा केरी का पेस्ट बनेगा उतना ही हमें गुड़ भी लेना है। पेस्ट और गुड़ दोनों इक्वल क्वांटिटी में होना चाहिए। ये देखिए मैंने सेम साइज़ की कटोरी ली है, आप किसी भी चीज़ से मेज़रमेंट कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर लिए हैं कुछ सूखे मसाले। आधा चम्मच सफ़ेद नमक, एक चम्मच काला नमक, दो चम्मच amchur powder, आधा चम्मच हींग, आधा चम्मच Kali mirch powder. आप यहाँ पर चाहें तो थोड़ा सा जीरा पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैंने एक पैन गर्म होने के लिए रख दिया है। अब जैसे हमारा पैन गर्म हो जाएगा हम इसके अंदर डाल देंगे एक छोटी चम्मच घी। हम यहाँ पर घी सिर्फ इसलिए डाल रहे हैं ताकि हमारा पेस्ट जो है वो तले पे चिपके नहीं। जैसे हमारा घी थोड़ा सा गर्म हो जाएगा हम इसके अंदर डाल देंगे ये केरी का पेस्ट। केरी का पेस्ट डालने के बाद हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे कंटिन्यू चलाते हुए रहना है। मुश्किल से दो से तीन मिनट तक इसे पकाना है, जब तक कि इसका पानी थोड़ा सा सूख ना जाए। दो से तीन मिनट में ही आप देखेंगे कि हमारा जो पेस्ट है वो थोड़ा सा थिक होने लगा है, ऐसे इकट्ठा होने लगेगा। ये देखिए मुश्किल से दो से तीन मिनट बाद हमारा पेस्ट जो है इस तरह से गाढ़ा हो चुका है। अब इस स्टेज पर हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये गुड़। वैसे भी आजकल हम लोगों ने गुड़ की बनी चीज़ें खाना बहुत ही कम कर दिया है, तो ये रेसिपी हम लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, ज़रूर बनाएं और ज़रूर खाएं। ये देखिए अब हम इस तरह से गुड़ को पेस्ट के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मुश्किल से दो से तीन मिनट बाद हमारा गुड़ भी जो है बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। स्टार्टिंग में आपको बहुत स्टिकी सा लगेगा, लेकिन कुछ ही मिनटों में ये बिल्कुल सही हो जाएगा। बस अब हम इसे इस तरह से कंटिन्यू चलाते रहेंगे।
मुश्किल से दो चार मिनट बाद आप देख सकते हैं हमारा गुड़ जो है बहुत अच्छे से मेल्ट हो चुका है। ये इस तरह की लिक्विड कंसिस्टेंसी आप तरह को दिखाई देगी। बस इसी स्टेज पर हम इसके अंदर ऐड कर देंगे सारे मसाले। आप देख सकते हैं हमारे मिक्सर के अंदर बहुत अच्छे से बबल्स आने स्टार्ट हो गए हैं। बस इसी स्टेज पर आपको सारे मसाले ऐड कर देना है। आप यहाँ पर भुना हुआ जीरा पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अगर नहीं भी ऐड करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। वैसे मैंने इसके अंदर सारे मसाले डाल दिए हैं, amchur powder वगैरह ये, जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। गुड़ डालने के बाद आपको इसे कंटिन्यू चलाते हुए रहना है, क्योंकि गुड़ डालने के बाद ये बहुत ही जल्दी तले में चिपकने लगता है। मुश्किल से पाँच से सात मिनट लगेंगे और हमारा लिक्विड जो है ये गाढ़ा हो जाएगा, काफ़ी थिक हो जाएगा ये, और इस तरह से पेन को छोड़ने लगेगा। मैं यहाँ पर जेली वाली कैंडी बना रही हूँ, इसलिए मैं इसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करूँगी। Jelly candy बनानी हो या aam papad बनाना हो तब आप इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ा न करें। अगर आपको इसकी मार्केट में मिलने वाली गटागट बनानी हो तो आपको इसे दस मिनट तक और पकाना होगा, जब तक कि ये टूटने वाली कंसिस्टेंसी में ना आ जाए तब तक। लेकिन मैं यहाँ पर Jelly Candy बना रही हूँ। Jelly Candy या aam papad बनाने के लिए आपको इसी तरह की कंसिस्टेंसी रखनी होगी मिक्सचर की, थोड़ा सा लिक्विड ही रखना होगा। और इसके पकने की पहचान ये है कि वो इस तरह से पेन छोड़ने लगेगा और इस तरह से इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगा। अब ये बिल्कुल परफेक्ट है हमारी Jelly Candy बनाने के लिए। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब मैंने यहाँ पर एक प्लेट को घी से ग्रीस कर लिया है। अब हम इस गर्मा गर्म मिक्सचर को इस प्लेट के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। हमें गर्मा गर्म मिक्सचर को ही प्लेट के अंदर ट्रांसफ़र कर लेना है। और प्लेट के अंदर ट्रांसफ़र करने के बाद हमें इसे लगभग आधे घंटे के लिए फ़ैन के नीचे ठंडा होने के लिए रख देना है। हम इस तरह से प्लेट को थोड़ा रोटेट करते हुए चारों तरफ फैला लेंगे मिक्सचर को और अपने हाथों को भी घी से ग्रीस कर लेंगे। ये देखिए आधा घंटा हो चुका है, ये ठंडा हो चुका है। ये बहुत अच्छी तरह से ठंडा नहीं हुआ है। जब हमारा मिक्सचर हल्का सा गर्म रह जाए उस टाइम पर हमें इसकी छोटी-छोटी सी बॉल बना लेनी है। आप जैसा चाहें वैसा इसे शेप दे सकते हैं। मैं यहाँ पर गटागट का शेप दे रही हूँ, मीन्स जेली वाली कैंडी बना रही हूँ। अब मैंने यहाँ पर ली है पिसी हुई चीनी। अब इस चीनी पाउडर के अंदर हम इस कैंडी को डाल देंगे और इस चीनी के अंदर इसको बहुत अच्छे से कोट कर लेंगे ताकि ये दिखने में बिल्कुल मार्केट वाली Jelly Candy जैसी लगे। आप चाहे तो इसे पॉलीथीन में पैक भी कर सकते हैं, जैसे मार्केट में होती है ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन में, या फिर आप इसे aam papad का शेप देना चाहते हैं तो इसे बिल्कुल अच्छी तरह से फ्लैट कर लें। आप जो चाहें वो इसे शेप दे सकते हैं। बस फटाफट हमें इसी तरह से सारी कैंडीज़ बनाकर रेडी कर लेनी है।
यकीन मानिए आपको मेरी ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी, आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो please like, comment and share ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ये देखिए, मैंने यहाँ पर गोल गोल कैंडी बनाने के बाद इसे थोड़ा सा फ्लैट कर लिया था ताकि ये कुछ aam papad जैसा और कुछ Jelly Candy जैसा लगे बच्चों को। मुझे तो ये रेसिपी बहुत पसंद आई है। अब आप ट्राई करके ज़रूर देखिए और मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये कैंडी बिल्कुल मार्केट वाले aam papad जैसी लगती है, कुछ खट्टी, कुछ मीठी, कुछ नमकीन। अब मैं आपको एक कैंडी तोड़कर भी बताती हूँ। ये बिल्कुल मार्केट वाले aam papad जैसी है, जो एक या दो रुपये वाले जो पैकेट आते हैं aam papad के, सेम वैसी। ये देखिए, आप इसे दस पंद्रह दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी।
बहुत जल्द मिलूंगी आपसे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.